नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका डिबेट लाइव बड़ी बहस madhya pradesh में। मैं हूं आपके साथ अमित शर्मा। चाहूं राज में जहां मिले सबन को अन्न, छोट बड़ो सब सम बसे, रविदास रहे प्रसन्न। ऐसे विचार रखने वाले संत रविदास के बहाने वोटों को साधने का जतन अब जारी है। बीजेपी की संत रविदास समरसता रथ यात्रा प्रदेश भर के तिरपन हजार गांव में निकल रही है, जिसे विपक्ष ने वोट बैंक की राजनीति करार दिया है। देखिए ये रिपोर्ट।
सरकार संत रविदास जी का एक भव्य स्मारक मंदिर सागर में बनाने जा रही है।
अठारह साल बाद जब खिसकती दिखी जमीन भाजपा को, तब दलित भाई और आदिवासी भाई याद ही आएंगे।
संत रविदास के बहाने सियासी गणित लगा चुकी बीजेपी ने संत रविदास मंदिर निर्माण के लिए एक मुट्ठी मिट्टी और नदियों का जल एकत्रित करने के लिए पांच रथ यात्राएं निकाल दी हैं। बीजेपी के दिग्गजों ने अलग अलग स्थानों से इनकी शुरुआत की। सागर जिले में बड़तुमा में संत रविदास के मंदिर का निर्माण होना है। यात्रा बारह अगस्त को सागर पहुंचेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बारह अगस्त को सागर में संत रविदास समरसता यात्रा के समापन कार्यक्रम में शामिल होंगे। इसी दौरान वो बीना रिफाइनरी के उनचास करोड़ के पेट्रोकेमिकल संयंत्र प्रोजेक्ट का भूमि पूजन भी कर सकते हैं।
सरकार संत रविदास जी का एक भव्य स्मारक मंदिर सागर में बनाने जा रही है। संत रविदास जी की जयंती के कार्यक्रम पर मैंने ये घोषणा की थी और अब वो घोषणा साकार हो रही है। पांच यात्राएं प्रदेश के अलग अलग पांच कोनों से आज प्रारंभ होंगी। गांव की मिट्टी, हर एक ब्लॉक से नदियों का जल एकत्रित करती हुई, सामाजिक समरसता का संदेश देती हुई ये यात्राएं सागर में समाप्त होंगी।
संत रविदास समरसता रथ यात्रा प्रदेश भर के तिरपन हजार गांव में निकाली जाएगी। यात्रा का उद्देश्य गांव में अनुसूचित जाति वर्ग के दस से बारह लाख लोगों तक पहुंचना है। इस यात्रा से कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का सागर दौरा टल गया है। उन्हें तेरह अगस्त को आना था। कांग्रेस का आरोप है कि खड़गे का कार्यक्रम प्रभावित करने के लिए पीएम का कार्यक्रम बारह अगस्त को तय किया गया है।
मैं नरोत्तम मिश्रा जी से पूछना चाहता हूँ, पंडित जी, अठारह साल बाद आपको दलित भाई बहनों की याद आ रही, ये प्रश्न तो विपक्ष में बैठा हुआ एक व्यक्ति पूछ सकता है। अठारह साल बाद जब खिसकती दिखी जमीन भाजपा को, तब दलित भाई और आदिवासी भाई याद ही आएंगे।
madhya pradesh की बयासी रिजर्व सीटों को जीतने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने खास रणनीति बनाई है। बाईस प्रतिशत आदिवासी वोटर्स को लुभाने के लिए सरकार ने जनजातीय महापुरुषों की प्रतिमाएं लगवाई, शहीद स्थलों का विकास करने से लेकर प्रमुख स्थलों, स्टेशनों का नामकरण किया। अब बीजेपी का फोकस madhya pradesh की पंद्रह प्रतिशत अनुसूचित जाति की आबादी पर है। आज से पार्टी प्रदेशव्यापी संत रविदास समरसता यात्रा शुरू कर चुकी है। tv चौबीस के लिए अतुल विनोद पाठक की रिपोर्ट। तो सियासत की आस मगर किसके हैं रविदास, इस पर आज हम चर्चा करेंगे और इसके लिए हमारे साथ खास मेहमानों का पैनल भी जुड़ चुका है। हमारे साथ भाजपा नेता विकास बोंद्रिया जी जुड़े हैं। विकास जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस डिबेट में। कांग्रेस से वीरेंद्र दवे जी अपना पक्ष रखेंगे। वीरेंद्र जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। वरिष्ठ पत्रकार सुदेश गौर जी भी इस डिबेट का हिस्सा है। सुदेश जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। विकास जी, जिस तरह से अब समरसता यात्रा भारतीय जनता पार्टी प्रदेश के अलग अलग स्थानों से निकाल रही है, इसे लेकर कांग्रेस का कहना है कि जब जमीन खिसक रही है भारतीय जनता पार्टी की, तब संत रविदास याद आ रहे हैं, तब दलित और आदिवासियों की सुध ली जा रही है। विकास जी।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी तो शुरू से उस तबके का, न केवल कि अनुसूचित जाति वर्ग के लोगों का या ऐसे संत महापुरुषों का जिनको कांग्रेस अपने शासनकाल में सत्तर साल के शासनकाल में या madhya pradesh में क्या लगभग पचास पचपन साल के शासन, उनको महत्व नहीं दे पाई, उन्हें उनकी सांस्कृतिक विरासत को आज नहीं पिरो पाई।
जी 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 जी
भारतीय जनता पार्टी लगातार उसके लिए काम कर रही है। समरसता हमारे समाज में आए, ये एक प्रमुख बिंदु है और आपने देखा होगा कि भारतीय जनता पार्टी की पंचनिष्ठाएं भी इसे उद्घोषित करती हैं और भारतीय जनता पार्टी की जो मातृ संस्थाएं हैं वो भी इसके लिए लगातार काम करती हैं। भारतीय जनता पार्टी जब से सरकार में है तब से हम तो लगातार समरसता के भाव को बढ़ाने के लिए, वृद्ध करने के लिए लगातार अनेक आयोजन कर रहे हैं। लेकिन कांग्रेस के पेट में दर्द होता है। अब क्यों होता है वो भी सज्जन सिंह वर्मा जी जो कि खुद इस बिरादरी से आते हैं, उन्हें क्यों आपत्ति होती है मुझे समझ में नहीं आता है। भाई उनको तो इन कामों में साथ आगे बढ़ के लोगों को और प्रेरित करने का प्रयास करना चाहिए, भले उनके दल की सरकार ना कर पाई हो, अन्य दल की सरकार कर रही हो, लेकिन कांग्रेस हर चीज को राजनीतिक चश्मे से देखती है। देखिए, समाज में जब हम भला का काम करेंगे, लोगों को जोड़ेंगे, लोगों को madhya pradesh को आगे बढ़ाने की ताकत बनाएंगे, देखिए पिछड़ों को, दलितों को, अनुसूचित जनजाति के लोगों को वो महत्वपूर्ण रोल अदा करने लायक हमें बनाना पड़ेगा, जिससे वो देश की, प्रदेश की तरक्की में बराबरी के साझेदार बन सके। भाजपा उस काम में लगी हुई है, भाजपा की सरकारें लगी हुई हैं, शिवराज जी का उनके प्रति एक विशेष संवेदनशील भाव है। हमने तो, अब आप देखिए, ये अभी की बात कर रहे हैं, दो हज़ार सोलह में उज्जैन में कुंभ था हमने उस कुंभ के अवसर का लाभ उठाते हुए लोगों में समरसता को बढ़ाने के लिए सभी सभी जातियों के संतों का एक जगह स्नान का पर्व बनाया ताकि लोग इस बात को समझ सकें कि कुआं, मंदिर, शमशान सबके सबके लिए होने चाहिए, इसमें कोई भेदभाव किसी से ना करा जाए।
जी, जी। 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 जी।
हमने उस भाव को आगे बढ़ाया, लेकिन उन्होंने तब भी इस पे आपत्ति जाहिर की। आज भी जब हम समरसता के लिए यात्राएं कर रहे हैं तो इस पे आपत्ति जाहिर कर रहे हैं।
जी।
इनका काम ही आपत्ति जाहिर करना, हम उन्हें अनदेखा करते हैं और अपने कामों के लिए आगे बढ़ रहे हैं।
ठीक है जी।
हम आप लोगों से, मीडिया से मदद चाहते हैं कि जिस तरह इस तरह के काम जो कि समाज को नए स्वरूप में संकलित करते हैं, संरचना करते हैं, उसमें हमारा सहयोग करें।
जी। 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 ठीक है, वीरेंद्र जी का रुख कर लेंगे। वीरेंद्र जी, जिस तरह से विकास जी कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी तो सिर्फ चुनाव के समय ही नहीं बल्कि शुरुआत से ही समरसता की बात कहती है, और जब खुद कांग्रेस पार्टी के कुछ नेता इस वर्ग से आते हैं तो फिर आपत्ति क्यों है?
देखिए सबसे सबसे बड़ी बात है कि वर्तमान परिवेश में पिछले दो सालों का पन्ना पलटाएंगे आप तो इस madhya pradesh के समूचे बुंदेलखंड में, मैं ज्यादा दूर नहीं जाऊंगा, बुंदेलखंड के आपके खुरई प्रभावित रहा, आपका गढ़ाकोटा रहली विधानसभा प्रभावित रही, आपकी बंडा में भी लंबी घटना हुई, बीना में भी घटना हुई, और भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने एस सी एस टी एक्ट का जितना दुरुपयोग करके इस समरसता शब्द का जितना दोहन करना था उससे ज्यादा से ज्यादा दोहन किया।
जी, जी जी जी। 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 जी जी। जी
आज जब चुनाव का दौर आ गया तो आपको भाईचारे को जोड़ने की बात आ रही, समरसता की।
जी। हम्म
समरसता किस उद्देश्य को लेकर की जा रही?
जी।
समरसता में नैतिक उद्देश्य जो है वो पूरी तरीके से कुपित है।
जी जी।
अपने लाभ अर्जित करने के लिए ये समरसता का दौर चल रहा है।
जी।
अगर ऐसी बात थी तो दिग्विजय सिंह जी की सरकार में हरिजन आदिवासियों के तो हमारे नौजवानों के भरने के भर्ती के विशेष कार्यक्रम लागू किए गए थे, और दिग्विजय सिंह ने हमारे नौजवानों के साथ साथ ग्रामीण क्षेत्र में जो गोचर की जमीन थी उन गरीब दलित पिछड़े लोगों को बांटने के लिए प्रोग्राम बनाए।
जी। जी। हम्म जी।
भारतीय जनता पार्टी जैसे दो हज़ार तीन के बाद सरकार में आई, उसने दलितों को मिलने वाली योजनाओं के तमाम कार्यक्रम बंद कर दिए।
जी। हम्म
आज आप पूरे madhya pradesh में देखेंगे दलित आदिवासियों को मिलने वाली जो भी स्कॉलरशिप है, जो भी मिलने वाली लाभ की योजना है, वे मिल किनको रही?
जी। जी।
कॉलेज के मैनेजमेंट उस चीज का फायदा उठा रहे, दलित बच्चों को कुछ नहीं मिला, बच्चियों को कुछ नहीं मिला।
जी। जी।
पेशाब की घटना छतरपुर में हमारे एक दलित भाई को कहना चाहिए उसके मुंह में जबरदस्त से विस्तार डाला गया, जिस तरीके से ये कार्रवाइयां हुई हैं, अब आप इसको समरसता में परिवर्तित कर रहे, सीधा सीधा धोखा कर रहे दलित के साथ।
जी। हम्म आऊंगा विकास जी, आपके पास भी आऊंगा। जी जी जी
और अंबेडकर जी ने जो समरसता के लिए काम किया उस पर आपका कोई विचार नहीं।
जी हम्म ठीक है। सुदेश जी, विपक्ष तो हालांकि लगातार आरोप लगा रहा है, समरसता पर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन हम आपसे समझना चाहेंगे कि सरकार जो ये समरसता यात्रा निकाल रही है किस तरह से इसे इस रूप में देखा जाए, क्योंकि लगातार यही बात कही जा रही है कि जब चुनाव आ रहे हैं तब दलितों की, आदिवासियों की याद आ रही है सरकार को। सुदेश जी।
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगा कि भारतीय भक्ति आंदोलन के सबसे प्रसिद्ध संत हैं रविदास जी, और रविदास जी के सम्मान में ये कार्यक्रम किया जाना अपने आप में एक भारतीय समरसता का एक प्रतीक है, जो ये साबित करता है कि हमारे वहां पे आज से नहीं, रामायण काल से जब रामचंद्र जी शबरी के वहां जाकर उसके झूठे भेर कह सकते हैं, तो ये समरसता कोई नई चीज नहीं है, ये तो हमारे खून में रची हुई, बसी हुई है।
जी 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 हम्म जी जी
और यहाँ पर जैसे बिरसा मुंडा की जयंती की बात हुई, रानी कमलावती के नाम पर स्टेशन रखना हो गया, टांटिया भील के नाम पे हो गया, भीमा नायक के नाम पे हो गया, ये सारे लोग हैं जिनको पर्याप्त सम्मान दिया जा रहा है और दिया जाता रहा है।
जी हम्म जी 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 जी
तो ये केवल ये कहना कि चुनाव का नहीं है, लेकिन देखिए राजनीति में चुनाव के समय पर थोड़ी प्रायोरिटी लिस्ट में परिवर्तन आ जाता है और ये सभी पार्टियों के साथ होता है, चाहे वो बीजेपी हो या कांग्रेस हो।
जी हम्म जी जी
उसमें ये होता है कि जो चीजें सेकेंडरी लाइन पे होती हैं उनको हम प्रायोरिटी पर ले आते हैं।
जी
और ये जो कि madhya pradesh में आपने जैसा पहले कहा कि यहाँ पे बयासी सीट्स हैं जो आरक्षित सीटें हैं, उन आरक्षित सीटों को फोकस सभी के ऊपर है।
जी जी हम्म
आपको याद होगा दो हज़ार अठारह के चुनाव में यही आरक्षित सीटों के कारण ही सत्ता परिवर्तन हुआ था।
जी जी
हालांकि वो ज्यादा दिन नहीं चल सका, लेकिन हुआ उसी कारण से था।
हम्म जी
तो अब की बार इस तरह का कोई भी रिस्क लेने में कोई भी पार्टी ऐसा रिस्क नहीं ले सकती है, इसीलिए सारा फोकस इन लोगों पर है।
जी जी ठीक है। विकास जी, पार्टी रिस्क नहीं लेना चाहती, इसलिए क्या फोकस है दलितों पर, आदिवासियों पर? और साथ ही कांग्रेस के आरोपों पर भी आपसे जवाब चाहेंगे कि जिस तरह से वीरेंद्र जी ने कहा है कि अभी madhya pradesh में हाल फिलहाल में जो घटनाएं बढ़ी हैं उससे कहीं ना कहीं सवाल भी खड़े होते हैं कि सरकार कितनी संवेदनशील इन वर्गों के लिए है। विकास जी।
मैं, मैं पहले वीरेंद्र जी को बातों का जवाब दूं।
जी जी
वीरेंद्र जी ने बात बात की कि जो अनुसूचित जाति वर्ग के लोग हैं उन्हें उनके लिए विशेष स्कीम सरकार की क्या है ताकि वो आगे आ सके।
जी
दिग्विजय सिंह जी के वक्त की कोई आपको स्कीम याद आती हो तो बताइए। कुछ कुछ एजुकेशन क्षेत्र में टीचिंग फीस
जी
के लिए वजीफा दे देने का काम दिग्विजय सिंह जी सरकार की सरकार करती होगी, वो भी मामूली सी टीचिंग फीस हुआ करती थी, तब प्राइवेट कॉलेजेस की संख्या भी बहुत नहीं थी तो उसका कोई सवाल बहुत नहीं होता होगा।
जी जी
लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने, वीरेंद्र जी ध्यान दीजिएगा, भारतीय जनता पार्टी ने इसमें नए नए तरह की चुनौतियां भी देखी और उनको सुलझाया भी।
जी
अब मान लीजिए ग्रामीण क्षेत्र का बच्चा पढ़ने के लिए शहर में जाता है तो उसकी एजुकेशन फीस जो है उसके लिए भी वजीफा है, उसको वहां रहने के लिए सुविधा चाहिए तो उसके लिए भी वजीफा है,
जी जी
उसको अगर नए ढंग के इक्विपमेंट चाहिए, विशेष करके हम मोबाइल कह लें, लैपटॉप कह लें, तो उसके लिए भी वजीफा है। तो भारतीय जनता पार्टी तो आगे बढ़ के काम कर रही है।
जी
आप देखेंगे रोजगार के लिए, स्वरोजगार के लिए अगर मौके की बात हो तो विशेष तौर पे हमने अनुसूचित जाति वर्ग के लिए सुविधाएं जुटाई उस मामले में, बैंक लोन्स की सुविधा भी जुटाई, जो तो कांग्रेस कभी नहीं कर पाई।
जी जी
केवल सरकारी नौकरी में रिजर्वेशन देने के प्रावधान, कानूनी प्रावधान को
जी
फॉलो करने के अलावा कांग्रेस ने कोई भी लोक कल्याणकारी काम अपने तरफ से कांग्रेस की सरकार ने किया हो, मुझे तो ध्यान नहीं आता है।
जी
यहाँ तक कि भारतीय जनता पार्टी ने अनुसूचित जाति के किसानों के लिए, अनुसूचित जाति के लेबर्स के लिए अलग अलग ढंग की सुविधाएं जुटाई ताकि वो आगे आ सके और madhya pradesh को मजबूत कर सके।
जी जी
ये हो गया कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम का। दूसरी बात है लॉ एंड ऑर्डर की जो बात कही है।
जी
देखिए, madhya pradesh में पंद्रह प्रतिशत आबादी इस वर्ग की है।
जी
यकीनन कुछ अपराध उनके खिलाफ घटित हो जाते हैं।
जी
सरकार का उसमें क्या कर्तव्य बनता है कि जो अपराधी हो उनको पकड़ा जाए, उनको जेल की सलाखों में पीछे रखा जाए और उनके ऊपर कानूनी केस चला के उनको कन्विक्ट किया जाए।
बिल्कुल जी जी जी
वीरेंद्र जी बता दें, एक भी मसला जिसमें समय सीमा में वो अपराधी ना पकड़े गए हों और विशेष करके जिन्होंने अनुसूचित जाति वर्ग के किसी व्यक्ति को पीड़ा पहुंचाई हो।
जी जी
अब देखिए, इसमें भी दो तरह के अपराध होते हैं।
जी
एक होता है जनरल, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ में अपराध कर सकता है, उसमें कई बार होता है संजोग असंजोग से जो पीड़ा सहता है वो अनुसूचित जाति वर्ग का हो जाता है।
जी जी हम्म
दूसरी तरफ का अपराध होता है कि जानते समझते बूझते हुए कि अनुसूचित जाति वर्ग का है, जानबूझ के वो व्यक्ति अपराध करे।
जी हम्म जी हम्म जी
मैं तो दोनों में कह रहा हूं, अगर दोनों में यह बात आई है कि पीड़ित वर्ग अनुसूचित जाति का है तो विशेष करके सरकार का ध्यान रहता है कि उसमें कार्रवाई तेज गति से हो, बेहतर हो और कठोर सजा प्राप्त हो, ताकि समाज में एक माहौल जाए, समाज में ऐसा नैतिक साहस जगे, ऐसी नैतिक समझ पैदा हो कि हमें समरसता की ओर बढ़ना है, कोई भेदभाव नहीं करना है।
जी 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 हम्म जी जी ठीक है जी जी
तो हम तो कानून से भी और समझाइश से भी समरसता के भाव को जगा रहे हैं।
जी
और वीरेंद्र जी, आप बताइए ना, भारतीय जनता पार्टी में संगठन के तौर पे इस वर्ग के लिए संगठनात्मक संगठनात्मक पद्धति में पदाधिकारी रिजर्वेशन होते हैं, नैतिकता के साथ में है।
जी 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 हम्म
क्या कांग्रेस ने ये किया? हमारे यहाँ जितने पदाधिकारी होते हैं
ठीक है, जवाब ले लेते हैं, जवाब दें वीरेंद्र जी, जवाब दें जी, सवालों पर जवाब दें वीरेंद्र जी।
स्तर से लेकर मंडल और बूथ स्तर तक, ये हम इंश्योर करते हैं कि एस सी एस टी वर्ग के एक तिहाई पदाधिकारी निर्वाचित हो, मनोनीत हो, वो रहे, वो कार्य समिति हो या पदाधिकारी की सूची हो।
जी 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 ठीक है जी ठीक है, ठीक है विकास जी, जवाब ले लेते हैं वीरेंद्र जी से। वीरेंद्र जी जवाब दें।
समरसता का जागरण किया कांग्रेस ने? किया क्या? राजनीतिक दल होने के नाते किया क्या? नहीं किया।
ठीक है वीरेंद्र जी जवाब दें, आपकी बात रखें।
आप कभी सागर जाते हैं तो सागर के ग्रामीण अध्यक्ष आनंद अहरवाल हैं, जो कि हमारे एक्स मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी है।
जी
ऐसा नहीं है, कांग्रेस दलित के साथ हमेशा रही है, जीवन पर्यंत रही है।
जी
और कांग्रेस ने अंबेडकर जी को बात सुनते, आपकी मैंने बात सुनी ना, आपकी बात में मैंने बीच में कोई बात नहीं आ रही, आप मेरी भी बात सुनिए, बहुत शांति से सुनिए।
ठीक है, आपकी बात पूरी करें। जी जी जी
आप ये आरोप ना लगाइए। आज सज्जन वर्मा है, दलित वर्ग से जुड़े हुए आदमी है, ऐसा नहीं है। हमारे पास, हमने दलितों के अधिकार के लिए आज से नहीं, लंबे समय से, आज हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो दलित वर्ग से है, कोई व्यापारी समाज से जुड़ा आदमी नहीं है।
हम्म
आप ये ना बोले कि कांग्रेस ने दलित के नेतृत्व के लिए, दलित की उन्नति के लिए, उसकी तरक्की के लिए काम नहीं करे, बहुत काम किए, मगर मूल रूप से वर्तमान में जो समरसता का सहारा लेकर आपके ही प्रवक्ता जी बोल रहे थे कि अठारह का चुनाव कांग्रेस इसलिए जीती क्योंकि दलित दलित मतदाताओं ने और दलित जनप्रतिनिधियों ने मिलकर सरकार बनाई, मगर आपको दलितों का प्रेम ठीक नहीं लगा, कांग्रेस के साथ दलित का प्रेम ठीक नहीं लगा, आपने खरीद के सरकार गिरा दी और दलित के साथ परोक्ष रूप से आपने गद्दारी करी, धोखा किया, जैसा कि हमारे प्रवक्ता महोदय भारतीय जनता पार्टी के बात कर रहे।
जी जी हम्म जी जी हम्म जी जवाब दें विकास जी।
दलितों के साथ अन्याय हुआ कह रहे हैं वीरेंद्र जी। जी, दलितों के साथ अन्याय हुआ ये कह रहे हैं वीरेंद्र जी।
इनके साथ इनके साथ
जी
वीरेंद्र जी अगर बताएंगे कि कहाँ कोई अन्याय हुआ, वो रिपोर्ट करना चाहिए उन्हें।
जी जी
अगर रिपोर्ट करते कार्रवाई हो जाती, अगर कोई हमसे चूक हुई होती तो उस मामले में कार्रवाई हो जाती।
जी
वीरेंद्र जी क्यों सुप्त अवस्था में रहे कि वो उस बात को बताते नहीं रहे? उसके लिए लॉ एंड ऑर्डर में कार्रवाई होने का एक सिस्टम है, वो थाने में बता सकते थे, वो कोर्ट के मार्फत बता सकते थे, वो मीडिया के मार्फत चीज को ला सकते।
जी
लेकिन देखिए, चंद चंद घटनाओं से एक भ्रमित वातावरण तैयार करना हो नहीं सकता ना।
जी हम्म
हम उसको रख सकते हो आप जिसको उस आबो हवा में कोई भी प्रत्यक्ष उसका संपर्क ना हो।
जी जी
लेकिन जब madhya pradesh के अनुसूचित जाति वर्ग के लोगों के लिए बेहतर सुविधाएं सरकार जुटा रही है, भाजपा संगठन उनसे बेहतर रूप से तालमेल स्थापित कर रहा है, उन्हें समाज में एक बेहतर ओहदा दिला रहा है, तो वो थोड़ी भ्रमित होंगे।
हम्म जी जी
वीरेंद्र जी या सज्जन सिंह वर्मा जी बोलते हैं ना, उससे कोई फायदा नहीं होगा।
हम्म
उससे मीडिया में थोड़ा सा उन्हें टाइम मिल सकता है, स्पेस मिल सकती है, लेकिन लोग भ्रमित नहीं होंगे, क्योंकि लोग समझ रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी व्यापकता के साथ में उनके बेहतरी के लिए खड़ी है।
जी
वहां पे भारतीय जनता पार्टी में उनका रिप्रेजेंटेशन है। मैंने पर्टिकुलरली कहा, भारतीय जनता पार्टी राजनीतिक संगठन होने के बावजूद भी
जी जी जी
अपने पदाधिकारियों की सूची में वन थर्ड रिजर्वेशन विशेष करके एस सी और एस टी वर्ग के लिए रखती। वो किस लिए है?
जी
वो इसलिए है ताकि हम उन्हें राजनीतिक रूप से भी सशक्त कर सकें, उन्हें राजनीतिक रूप से बेहतर स्थिति में ला सकें, ताकि वे सामाजिक आर्थिक आंदोलन में जुड़ सकें।
हम्म ठीक जी
लेकिन कांग्रेस ने तो ऐसा कोई काम नहीं किया। वीरेंद्र जी ने ना इस बात को आ, किसी ढंग से स्पष्ट करने का प्रयास किया।
जी जी
और देखिए, मेरी दूसरी बात है, खड़गे जी वर्ग से हैं, स्वागत है, लेकिन वो आ, ये कहना वीरेंद्र जी का कोई व्यापारी नहीं है, ये मैं इस बात में बहुत आ, मतलब मुझे कहना चाहिए कि मुझे निंदा करनी चाहिए।
जी जी हम्म जी
अरे भाई, जो व्यापार कर रहा है, एंटरप्राइज कर रहा है, उसका भी सम्मान है, हर वर्ग के व्यक्ति का सम्मान है, वो नौकरी पेशा हो तो सम्मान है।
जी जी जी
और खड़गे जी भी करोड़ों के आसामी हैं, तो कुछ ना कुछ वाणिज्य व्यवसाय में तो वो भी संलग्न रहे होंगे। मैं समझ
जवाब दे वीरेंद्र जी। जी वीरेंद्र जी,
तो उन्होंने वो संपदा इकट्ठी नहीं की होगी वीरेंद्र जी।
ठीक है,
या आपका कहना है कि बिना व्यापार व्यवसाय के उन्होंने उतनी धन संपदा इकट्ठी कर ली कि वो करोड़ों के मालिक हो गए?
चलिए जवाब भी ले लेते हैं विकास जी, जवाब दे वीरेंद्र जी। जी
देखिए आदरणीय आदरणीय विकास जी, आपका जो मूल कहना था कि कांग्रेस ने दलितों की उन्नति के संदर्भ में जितना करना चाहिए उतना नहीं किया। और मूल बात देखिए, मूल बात मेरी है, आज खड़गे जी तेरह तारीख को आ रहे थे, हमारी कांग्रेस ने आज से बीस दिन पहले ये घोषणा कर दी थी कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे जी सागर आ रहे हैं, आज बहुत बड़ा एक दलितों का सम्मेलन करने जा रहा है।
जी। हम्म हम्म
भारतीय जनता पार्टी ने खड़गे जी के एक दिन पहले बारह तारीख चुनी कि बारह तारीख के पहले ये इतना बड़ा आप समरसता का आयोजन कर रहे हैं, पांच समरसता रथ चला रहे हैं, एक महीने पहले चलाते आपको अपनी वस्तुस्थिति पता चलती, आपको सच्चाई पता चलती।
जी जी हम्म जी
कमलनाथ जी ने जब वहां पर चौदह तारीख को आपके सागर में सम्मेलन करा, कजली मैदान में हरिजन पूरे महंत बुलाए, हरिजन समाज के माते बुलाए, हरिजन समाज के जनप्रतिनिधि बुलाए, और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी को एकदम करंट सा लगा और उन्होंने फिर पूरे बुंदेलखंड में दलितों के कार्यक्रम को ले लेकर समरसता का वातावरण निर्मित करने की बात करी।
जी हम्म जी हम्म जी जी ठीक जी
मेरा कहने का मतलब है सत्ताईस जनवरी दो हज़ार बाईस खुरई की घटना में सर्वाधिक दुरुपयोग हुआ हरिजन अपराध की धाराओं का, और अड़तालीस कांग्रेस जनों पर अड़तालीस कांग्रेस जनों पर वहां के मंत्री के इशारे पर मामले बनाए गए।
जी हम्म जी जी जी
पूरे madhya pradesh में सागर जिले की खुरई विधानसभा एक ऐसी विधानसभा है जहां सर्वाधिक हरिजनों के नाम पर सामान्य जाति के लोगों के ऊपर आपराधिक मामले बनाए गए, और अब आप उसको समरसता के माध्यम से उनको एक करने का जो आप सोच रहे हैं, ये एक आपकी राजनीतिक छोटी मोटी सोच जरूर हो सकती है, इससे हमारे हरिजन का मान सम्मान नहीं बढ़ पाएगा, क्योंकि दलितों के बीच हम लोग काम करते, कांग्रेस काम करती और हमारे नेता कमलनाथ जी काम करते दलितों के लिए।
जी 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 ठीक है जी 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 ठीक है। सुदेश जी का रुख कर लेते हैं लगातार इस डिबेट का हिस्सा। सुदेश जी, दोनों ही नेताओं को आपने बड़ी बारीकी से सुना, लेकिन इस चर्चा का सार आप ही से चाहेंगे कि अब जब ये समरसता यात्रा शुरू हो चुकी है भारतीय जनता पार्टी की, इसका राजनीतिक लाभ किस तरह से देखने को मिल सकता है, साथ ही विपक्ष के लिए क्या समीकरण अब बनते हुए दिख रहे हैं?
देखिए, राजनीतिक लाभ के से पहले मैं कहना चाहूंगा कि जो घटनाएं हुई हैं और madhya pradesh में खास तौर से जो भी घटनाएं हुई हैं वो बहुत निंदनीय है।
जी हम्म जी जी
और लेकिन एक अच्छी बात यह है कि यहाँ की सरकार ने त्वरित कार्रवाई करी, ये सबसे संतोषजनक बात है, जो ये दिलासा दिलाती है हमको, ये हमें आशा बांधती है कि अगर ऐसा कोई गलत चीज होती है तो उसके ऊपर त्वरित कार्रवाई होती है।
जी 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 हम्म जी
घटना पर तो नियंत्रण नहीं है, लेकिन घटना के बाद आफ्टर इफेक्ट्स क्या है, कैसा माहौल है, उसको नियंत्रित करने में किस तरह की कार्रवाई की जा रही है, उसमें madhya pradesh में मैं जो देख रहा हूं उसके हिसाब से त्वरित कार्रवाई हो रही है, चौबीस घंटे के अंदर कार्रवाइयां होती हैं और ये सब चीजें हैं।
जी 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 जी
घटनाएं नहीं होनी चाहिए, ये दूसरी बात है।
हम्म
और जो जहां तक राजनीतिक लाभ की बात है, मुझे लगता है कि चुनाव में राजनीतिक लाभ से ज्यादा महत्वपूर्ण ये है कि जिस समाज के लिए ये काम हो रहा है वो क्या फील करता है, क्या जो लाभ है वो टेल एंड तक पहुंच रहे हैं, समाज के आखिरी वर्ग तक पहुंच पा रहे हैं।
जी जी हम्म जी जी
अगर समाज के आखिरी वर्ग तक पहुंच पा रहे हैं, जैसे बहुत सी सरकारी योजनाएं हैं, उन सरकारी योजनाएं कागज में, फाइलों में तो बहुत अच्छी लग रही हैं, लेकिन क्या उसका लाभ समाज के अंतिम व्यक्ति तक पहुंच पा रहा है, ये सुनिश्चित किया जाना बहुत जरूरी है।
जी हम्म जी
तभी उसका लाभ, राजनीतिक लाभ किसी भी दल को जो उसको लागू करेगा उसको प्राप्त हो सकता है। अगर केवल फाइलों में ही योजनाएं बनी रहेंगी तो उसका लाभ नहीं मिल पाएगा।
जी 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 वीरेंद्र जी, अपनी आपकी बात रखें। जी
आदरणीय सुदेश जी की स्वीकारोक्ति जो है वो ये स्वयं बता रही है कि अठारह साल के बाद भारतीय जनता पार्टी जागी और उसे दलित प्रेम जागा।
जी
इतने सालों में, इतने लंबे अवसर में योजनाओं के अंतिम छोर तक उसके भौतिक सत्यापन करने के लिए भारतीय जनता का पार्टी की सरकार के पास बहुत एजेंसियां हैं।
हम्म
जनपद पंचायत है, जिला पंचायत है, वल्लभ भवन और सतपुड़ा में बैठे लोग हैं जो जाकर गांव के निचले स्तर तक जाकर पता कर सकते।
जी
आज इसकी आवश्यकता नहीं पड़ती, आज समरसता यात्रा की आवश्यकता नहीं पड़ती।
जी
अगर आप पिछले अठारह वर्षों में हर वर्ष इस तरीके के आयोजनों को करते, आज ये बात आपने स्वीकारी कि फाइलों में दबी रहने के कारण योजना से हरिजन आदिवासियों को सरकार की योजना का लाभ नहीं मिला।
जी जी ठीक। विकास जी जवाब दें, अट्ठारह सालों में नहीं किया, अब कर रहे हैं क्योंकि चुनाव है। जी विकास जी।
मैंने तो कहा हम तो शुरू से कर रहे हैं साहब।
जी
मैंने दो हज़ार सोलह का कुंभ भी बताया, उसके पहले भी दो हज़ार ग्यारह बारह में भी हमने इस ढंग की यात्राएं की हैं।
जी
हमने अपने अनुसूचित जाति के भाई बहनों के यहाँ भोजन करना या हमारे राजनीतिक अन्य वर्ग के नेताओं का उनके अपने घर बुला के उन्हें भोजन कराना, देखिए सब लगातार हम कार्यक्रम कर रहे हैं। मैं तो वीरेंद्र जी को एक ही बात कहना चाहता हूँ, वीरेंद्र भाई, जब तक किसी भी दलित के प्रति, किसी भी अनुसूचित जाति के प्रति कोई एक घटना भी अत्याचार की, पीड़ा की होगी तो हम महसूस करेंगे कि समाज में और जन जागरण की जरूरत है।
जी जी
हम इस ढंग के समरसता अभियान और चलाएंगे ताकि जो बात अभी निकल के आई ना आ, कि एक तो घटना के ऊपर, पीड़ा की घटना के ऊपर नियंत्रण नहीं होता है, लेकिन हाँ समाज में ऐसा माहौल होना चाहिए कि कोई किसी को अगड़ा पिछड़ा मान के कोई अपराध ना कर सके, वो मानस ना रहे, वो दूषित प्रवृत्ति ना रहे।
जी जी जी
उसके लिए सब को हम अपनी सामाजिक जिम्मेदारी मानते हैं, राजनीतिक दल के नाते भी और सरकार में होने के नाते और ज्यादा भी, और हम लगातार उसके लिए काम करेंगे। कांग्रेस उंगली उठाए, और देखिए मैंने आपके कामों पे उंगली नहीं उठाई, पूरी चर्चा में देखिएगा मैंने आपके कामों पे बिल्कुल उंगली नहीं उठाई।
जी
मैं उस विचार विचार व्यवहार का नहीं हूं वीरेंद्र भाई।
जी
आपने काम कम किए होंगे तो आपको इस वर्ग के लोगों ने विधानसभा सीटों से छिटक दिया। हमने काम ज्यादा किए हैं, लोगों ने हमें ज्यादा पसंद किया, ज्यादा जिताया और हम लगातार सरकारें बनाते रहे।
जी
आप दो हज़ार बीस की बात करते हैं, सरकार आपकी गिरी, आपके विधायकों से गिरी, क्योंकि वो आपका साथ छोड़ के इस्तीफा दे के निकल गए बाहर।
जी
वही विधायक भारतीय जनता पार्टी के टिकट पे पुनः चुनाव लड़े और पुनः जीत के आए।
जी जी
आप इस प्रवृत्ति को भी, इस जनता की मंशा को भी तो थोड़ा सा ध्यान रखिए, उसे भी तो समझिए।
जी जी
नहीं तो जनता को तो मौका था, कांग्रेस को मौका था कि वो जो आपके पूर्व विधायक।
जी लेकिन फिलहाल इस बार भी जनता को ही तय करना है कि किसके साथ जनता को जाना है। बहरहाल आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमसे इस डिबेट में जुड़ने के लिए और इसका सार्थक हिस्सा बनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो इसी के साथ madhya pradesh डिबेट लाइव बड़ी बहस में आज के लिए फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
गाँव गाँव देखो जी आए मितानिन, बात स्वास्थ्य की करे मितानिन।
कैसे रहना स्वस्थ सभी को, कैसे रहना स्वस्थ सभी को, क्या लेना प्रोटीन विटामिन। गांव गांव देखो।